देखो, एस्टेट और टीचर वाले टी आरी के एक्जाम के लिए हम लोग कंप्यूटर साइंस डिसकस करें, कंप्यूटर साइंस में यह बेसिक वाला चाप्टर भी डिसकस करें, दो टॉपिक हमने एक साथ इस्टार्ट किया है, एक तो कंप्यूटर फंडामेंटल बहुत सा कोर्षन आते हैं, पिछली बार तो कुछ जादा ही कोर्षन आ गया था, TRE 2.0 में, इसलिए हम एक्तम फंडामेंटल को स्ट्रॉंग कर लेंगे, तो बाद का टॉपिक हम यह से भी स्ट्रॉंग लेगा, बाद का टॉपिक हमको आसान लगने लेगा, तो चलिए, यह एक बेसिक बेसिक बात किये थे, इसमें हम इनपूट डिवाइस के बात करेंगे, इस वीडियो में हम ट्राइ करते हैं कि इनपूट डिवाइस पूरा कंप्रीट हो जाए और आउटपूट डिवाइस पूरा कंप्रीट हो जाए, ठीक है, तो इनपूट डिवाइस में क्या करत एक सिगनल देता है, यानि data transfer करता है, इसके बाद एक process करता और output send करता है, यह तो basic है, सब को पता है, तो वो input device कोन कोई है, उस input device के बारे में हम discuss करेंगे, total लगव 18 input device है, उसके बारे में हम परेंगे, सबसे पहले, सबसे पहला input device है, वो है keyword, सबसे पहला input device है उसके नाम है keyboard, keyword क्या करता है data को इंटर करने में मदद करता है data को इंटर करने में मदद करता है Key के process से और एक और चिए यादखना keyword दो चीसे connect होता है या तो USB से connect होता है या तो Bluetooth से connect होता है अगर कोई keyword जो की vert beginnings है वह कैसे connect होगा ब्लूटूट से नहीं तो वायर वला है तो कैसे connect होगा USB से connect होगा अब keyword के कई सारे प्रकाल है जो बहुत common है उसको qwerty keyword बोलते है qwerty इसलिए बोलते हैं क्योंकि यहाँ पर आप नाम देखो यहाँ जो word है इस word के कारम इसका qwerty keyword पर रहा है यह सबसे comment यूज होता है याद रखिए यह याद नहीं रखना है जो second keyword होता है जिसको बोलते है agility keyword यूज होता है यह कहाँ पर develop हुआ फ्रांस में पास यह point यह याद रखना है की फ्रांस में develop हुआ थार्ड keyword keyword का नाम है डोवरेक यह keyword सिर्फ और सिर्फ आपसे पूछा जाएगा टाइपिंग speed को increase करने के लिए कौन सा keyword यूज किया जाता है अच्छे से यूज करने के लिए येवल dvora की keyword ठीक है तो हमने तीन प्रकार का देखा एक तो फ्रांस में जो यूज होता है फ्रांस फ्रांस में और बाकी उर्पियन कंपनी यूज करती है और एक एक एजर्टी वालो जो हम लोग भी यूज करते अर एक होता है typing speed को improve करने के लिए तो keyword से related इससे ज़्यादा question नहीं बन सकता अब हम discuss करते माउस के प्रकार अब माउस के बारे में देखिए ध्यान रखना है hand held input device होता है हाथ में हम लोग यूज करते और आपको पता है cursor और pointer होता है जब माउस को हम इधर उधर करते क्या इससे question बनेगा नहीं question क्या बनेगा कि माउस का सबसे पहले invention किस ने किया डॉग्लास सी एंगेल बार्ट डॉग्लास सी एलगेन बार्ट ये 1963 सुरुवाती जो माउस था न उस सब में आपको क्या मिलता रॉलर बॉल में था अब के माउस में ऐसा नहीं होता है और ये और इसके अंदर क्या होता है एक movement sensor लगा होता है जैसे move करता है वो screen पर पता चलता है बट जो modern माउस बाला होता है उस वो किस पर काम करता है ये important है optical technology पर काम करता है ये cursor movement को control करता है किस के दोरा वीजिवल और इन्विजवल लाइट बीम के दोरा ये important formation है optical technology पर काम करता है क्योंकि technology वाला question पूछा हुआ था पहला mouse है mouse का पहला प्रकार है track ball mouse क्या है track ball mouse ये आपको देखते हो ये आपको ऊपर में लगा है जिंदली हम लोग जब से देखते हैं तो हमसे नीचे में लगाता है ये ऊपर में लगा होता है जो ball type का यह बहुत आराम से समझे ट्रैक बॉल माउस जैसे नॉर्मल अभी वाला जो माउस होता है वो माउस को हिलाते हैं अपने जगह से माउस को हिलाते हैं बट इसमें ऐसा नहीं था यह इस्टेशनरी इन्पुट डिवाइस ते इसका जो माउस था वो बिलकुल आप सांथ से एक अइसे हर रह सकते है आपको जो ऊपर का यह पार्ट है ना उसको डोटेट करना है बस इसली को किसे mechanical mouse mechanical mouse नो उससे थोड़ा high performance के लिए उच किया जाता था वो बिल्कुल सुरुआती वाला था बट इसमें एक drawback था कि यार मसी जो खुला था ना तो बहुत सारा dust और गुश जाता था तो regular cleaning की जरूरत होती थी यह corded type आप से पुछा सकता corded type of mouse कोन सा था तो mechanical mouse होता था और इसमें बहुत सारे rollers होते थे जो की movement को track कर सके clear बहुत सारे rollers होते थे अदलब एक ball होता था और बहुत सारे rollers होते थे याद रख सकते हैं third यह optical mouse है यह जो हम लोग अभी यूज करते हैं यह optical electronics में यूज होता है to track the moment यह ज्यादा reliable है पूराने दुन सा बट यह सबसे ज्यादा important है जिससे question आ सकता है यह cordless है यानि तार हो गएरा इसमें नहीं होता है एक यह आपको connect करना होता है USB में यह वाला point USB में connect करना होता है और फिर इसमें एक on करना होता है button but इसमें battery लगता है याद रखना है इसमें battery चाहिए इसको charging के लिए it uses battery for power supply जैसे उन समय battery नहीं लगता है क्योंकि वो computer से direct connect होते है कोई cable नहीं होता है और यह wireless technology होता है किस प्रकार का technology यूज करता है याद रखना है infrared and radio infrared infrared और radio Bluetooth का यूज करता है Bluetooth यह Wi-Fi क्या यूज करता है यह याद रख सकते हो Bluetooth और Wi-Fi क्या यूज करता है करसर के movement को track करने के लिए अब अगला topic हम जो discuss कर रहे है उसमें हम discuss कर रहे है scanner scanner आपको पता है स्कैन कर लेता है जैसे आपको किसी page को scan करना है अगर physical copy है तो उसको scan करके क्या कर लेता है उसको digital form में डालना है online form में तो scan करवाना पर गया तो या तो image या आपको कोई certificate डालना है form में online form में तो image या certificate को क्या convert कर देता है digital form में convert कर देता है और कौन सा technique यूज करता है OCR technology कौन सा technology optical character recognition यह main याद रखना है यह point याद में रखना है स्कैनर क्या करता है OCR का method यूज करके image को convert कर देता है digital form में scanner के कई साथे type है हम एक-एक type discuss कर ले रहे है जितना exam में हमारा आएगा main technology यह बहुत important point है scanner आपको पता है क्या है बट यह point हो सकता है आपको न याद हो इसमें आपको ज्यादा याद नहीं करता है यहाँ पर एक glass type का होता है glass और पीछे से scanner होता है ठीक है यहाँ पर आपको glass पर क्या रखना होता है वह particular document रखना होता है यहाँ पर it has a glass pane and a moving optical array कौन सा optical array इसके पास होता है CIS और CCD array होता है CIS का full form होता है contact image sensor contact image sensor और CCD का full form होता है charge coupled device क्या है charge coupled device ठीक है उसके अलाबे यह light यहाँ पर परता है और scan कर लेता है यह सब आगे कुछ और याद नहीं रखना है बट यह समझे अगर आपको कोई transparent slide का scan करना तो उसके लिए transparency adapter चाहिए यह बात ध्यान रखनेना पाद clear तो पहले scanner में जो पहला type of scanner है जिसको flat bed scanner बोलते है उसमें glass pane होता है और उसके अलाबे optical CIS और CCD array होता है CIS का full phone होता है contact image sensor और CCD का full phone होता है charge couple device clear दूसरा type of scanner है hand held scanner यह याद मेरे hand हाथ में पगर के हम लोग करते हैं इसको scan मतलब अगर आपको किसी book का एक page scan करना होगा नहीं नहीं करेगा क्योंकि इसमें क्या होता है एक page के लिए slot होता है उस slot में वो page डालते हैं और page खुद बाखुद scanner के अंदर घूम के scan करके आ जाता है और इसके लिए the light does not move in the scanner light move नहीं करता है और यह खुद move करता है और scanner के अंदर जाता है scan कर लेता है तो main components के अंदर जो जो हुआ seat feeder scanning module and calibration seat यह धियान रखिए अगला scanner है drum scanner यह काफी अगर आपको बहुत detail में सब कुछ चाहिए था ना बहुत detail में तो यहां पे drum scanner यूज होता है कौन सा है इसके अंदर photo multiplier tube होता है simple पूछेगा है कौन से scanner के अंदर photo multiplier tube यूज होता है तो यह होता है drum scanner यसा पूछ लेते हैं और इसके पास अपना जो चार्ज कफल डिवाइस होता था ना जो फ्लाट वेड़ स्कानर में था ऐसा कुछ नहीं होता है और जो photo multiplier tube होता है extremely sensitive होता है light का और image को पता है glass tube के अंदर ही डाल देते हैं और पूरा image घूमता है और वह क्या करता है जो image का reflection बनता है उसको capture किया जाता है PMT के किस पर जो image का reflection बनेगा उसको PMT पर capture किया जाता है यह scanner बहुत ही high resolution पर काम करता है तो जहांपे एकदम detailed scan चाहिए आपको एकदम accurate scan चाहिए एक एक point चाहिए वहाँ पर जो यह उता है drum scanner तो हमने अभी तक कौन-कौन सा scanner discuss के लिए देखो पहले हमने discuss किया एक scanner था flat weight scanner जो जिसके पास अपना glass pen और optical CIS CCD एह रहे था दूसा handheld scanner याद कुछ नहीं रखना है seat fed यहाँ पर बस एक seat को को कोई किताब scan करना वहाँ यह नहीं यूज़ करेगा ठीक है उसका drum scanner है last scanner है last scanner क्या है इसको बुलते है photo scanner photo scanner इसको photograph को scan करने की लिए होता है photo scanner high resolution होता है color depth होता है ठीक है और कई पता है कई यह scanner में तो inbuilt software होता है for cleaning and restoring the photographs अगर आपको photo गंदा भी हो गया ना तो उसको clean करके restore करेगा photograph को तो मैं scanner discuss कर लिए detail में mouse discuss कर लिए उसके अलाबे और क्या discuss कर लिए keyword discuss के लिए अगला हम topic discuss करते ज्वायस्टिक ज्वायस्टिक क्या है देखो सबसे पहले यह picture आप देख रहे हो BPSC में इस पर question पूछा था इसका main use आपने देखा हो गेमिंग में लेकिन पूछा हो था गेमिंग में कौन-कौन इस्टुमेंट यूज होते हैं तो उसमें keyword भी था mouse भी था तो BPSC ने डी माना था यानी joystick भी होता है बट बाकी चीज़ भी होता है यह भी एक pointing device है जैसे mouse इसके पास एक stick होता है और नीचे एक socket लगा होता है यह बाद ध्यान रखना है उसके बाद जो इसका stick होता है वो कंट्रोल करता है cursor और pointer को main नाम याद रखना C.V.Miric C.V.Miric ने invent किया था at the U.S. Naval Research Laboratory ठीक है joystick के कई सारे type है याद नहीं रखना है बट joystick में क्या होता है cursor जो move करता है keeps moving in the direction of joystick unless it is upright ठीक है ठीक है cursor keeps moving in the direction of joystick लेकिन mouse क्या होता है cursor से तभी move करता है जब mouse move कर रहा लेकिन ऐसा नहीं होता joystick में अगला topic हम discuss कर रहे है light pane अगला देखो अब जो जिस pane से मैं लिख रहा हूं वो भी एक प्रकार का input device है तो जो light pane का जो tip होता है ना उसमें light sensitive detector होते है ठीक है और that user to point to or select object on the display screen select करता है use करता जो भी जो sensitive tip होता है ना वो object के location को detect करता है और signal देता है CPU को और यह LCD screen पे compatible नहीं होता है याद रखी रहा है इसको बनाया अगला देखो digitizer क्या है जो हम लोग जहां पे लिखते हैं लाप्टप में connect करके इसको digitizer बोना जाता है इसके साथ एक pain आता है जिसको stylus pain होते है ठीक है तो इस पे आप कुछ भी लिखोगे यहां पे कुछ भी handwriting यहां पे signature होगा रहा कुछ भी करोगे तो सीधा सीधा output पे सो करेगा बस यह देहां रखना है यह can also use to information in the form of drawing drawing के forming information receive किया और output किसको देता है CAD को computer added design को ठीक है जो software computer added design का software है AutoCAD अब होता है microphone की बात करते है next topic है microphone microphone करता क्या है simple समझो आपको और पता है आपको तो यह audio signal को यूज करता है जैसे मैं अब रिकॉर्ड कर रहा हूं माइक में तो मेरा audio सुनके यह digital form में record किया न तो हम बोल सकते audio यानि यह sound को record करके sound को convert करता है digital form में clear digital form में convert करता है बस यह याद रखना है तीन टाइप होते है microphone के dynamic, condenser और ribbon डाइनिमिक सबसे basic होता है इसका बहुत ही simple design होता है इसके पासे बस एक magnet होता है ध्यान देना magnet होता है आपसे simple पूछेगा किस microphone में magnet यूच होता है तो dynamic वाले magnet होता है और उस magnet पे आप बहुत ज़्यादा metal coil को wrap कर दिये ठीक है यह किस end में तो front end यह इसको front end बोलते है इसको back end बोलते है उस magnet पे बहुत ज़्यादा wrapping किया होता है metal का जो metal का जो seat है ध्यान देना metal coil the seat transfer vibration from sound wave to the coil ठीक है जो seat होता है वो सबसे पहले energy sound wave किसको transport करता है coil से और coil से किसको जाता है electric wire से और electric wire fit कैसे करता है electric signal के form में transmit करता है समझ में आया है कि एक magnet है magnet के उपर metal coil है और उसके लाबे एक thin seat लगाया है thin seat metal coil के बाहर एक thin seat लगाया है front end पे seat क्या करता है vibration transfer करता है coil को और coil फिर electric wire को और wire क्या करता है sound wave को electric form में convert करता है transfer the sound like a electric signal simple समझो clear अब शेकेंड वाला जो है वह है condenser condenser recording के लिए यूज किया जाता है design for audio recording के लिए यूज किया जाता है condenser और very sensitive होता है थोरा भी आवाज को पकर लेता है flat frequency response होता है इसके front end को diaphragm बलते है front end को diaphragm और back plate जो होता है front plate के parallel होता है ध्याम देना back plate पीछे वाला plate front plate के parallel होता है और जो front plate है उसको क्या बलते है diaphragm simple पूछेगा जो condenser वाला जो microphone है उसके front plate को क्या बलते है diaphragm देखो जैसे sound diaphragm को टकराता है ठीक है न यह दो plate के बीच के distance को distort करता है ध्यान देना दो plate के बीच को जो distance है जैसे यह front plate है front plate पे आवाज आपका गया तो दो plate के बीच distance को क्या करेगा इस change in distance को transmit किया जाता है as a electric signal यह change in जो distance को दो plate के बीच उसकी को electrical form में transmit किया जाता है तो दो हमने discuss कर लिया पहला और दूसरा third हम discuss करते है रिवन देखो रिवन का नाम इसलिए जाना जाता है इसके reliability के लिए बहुत reliable है ठीक है इसके पास thin ribbon होता है और किस से बनाता है thin ribbon aluminum, deuralumium और nano film से बनाता है जो कि magnetic film में suspended होता है और जो sound wave होता है जिसके कारण river में vibration होता है ध्याम देना sound wave के कारण river में vibration हुआ river में vibration जो हुआ नो वो रिवन में जो vibration हुआ वो voltage create करता है वो डिरेक्ली प्रोपोर्शनल किसका होता है velocity of vibration मतलब कि voltage डिरेक्ली प्रोपोर्शनल टू velocity और यह जो वोल्टेज होता है वही ट्रांसफर करता है electric signal के फोर्म में जो सुरुआती का रिवन जो होता था उसमें transformer यूज किया जाता था ताकि output voltage को increase किया सके लेकिन अभी वाला जो microphone है उसमें advanced magnet यूज किया जाता है ताकि strong signal को produce कर सके clear strong signal को produce कर सके अगला क्या है magnetic ink देखो magnetic ink character recognition मतलब अगर कोई ऐसा print किया गया है magnetic ink से print किया गया है उसको read करने के लिए उसको read करने के लिए MICR का use होता है क्योंकि एक input device है ठीक है और MICR का full form देख लिए magnetic ink character recognition full form आ जाता है यह और ठीक है यह बला point ठीक हो गया आपको character recognition technology होता है जो spatial magnetized ink से जो बना होता है उसको यह क्या करता है bank को गयरा में यूज होता है चेक को गयरा को परने के लिए ठीक है और एक और चीज़ देगे उसके बाद अगर पहले print करना है print करना मैगनेटिक से तो दो चीज़ यूज होता है एक laser printer बहुत आप से पूछा कोन से printer का यूज होता है मैगनेटिक प्रिंट करने के लिए laser printer विद M-I-C-I toner यह दोनों यूज होता है print करने के लिए magnetic अब यह एक device होता है the device reads the detail को reads करता है और computer को भेजता है processing करने के लिए अगर कोई document जो magnetic ink से print है वो उसको machine से pass करने पे पहले क्या होता है इंक का magnetize होता है ठीक है न और उसके बाद जो magnetic information है अधना उसके बाद और translate कियाता है character में यह बहुत important point है यहां देखिए document जो कि magnetic ink से print होता है उसको सबसे वहले machine से अगर pass करते हैं तो magnetize होता है ink का क्या होता है magnetize होता है और जो magnetic information होता है उसको character में translate कियाता है magnetic information को ठीक है देखो OCR क्या करता है देखो यहां पर क्या optical character reader optical character reader जो भी कहीं कोई आपके दौरा लिखा गया है कोई image है तो उस सब को क्या करने के लिए उसको digital format digital text में print करने के लिए input device यूज किया जाता है ओफिस में library में यूज किया जाता है बहुत जादा ठीक है अब यहां देखे इट process and copies the physical form of document using scanner after copying document OCR जो software convert होता है इस document को दो color में convert कर देता है black and white version जिसको हम बोलते bitmap black and white में convert करता है जिसको bitmap बोलते है यह याद रख सकता हो उसके बाद then it analyze the light and dark एरिया जो dark एरिया होता हो character होता है जो light area मतला होता हो खाली होता है background होता है तो hard copy जो पुराने जमाने का hard copy उसको PDF में convert करता है बाद में इसको edit भी किया जा सकता है clear तो एक देख लिए OCR digital text में convert किया जता है physical copy को याद रखेगा और यह सबसे पहले scanning में दो color scan करता है उसको bitmap बोलते हैं और जो black and white black का मतला होता है character white का मतला होता है background अब हम discuss करते है digital camera अगला क्या है digital camera है ठीक है इसके पास image sensor होता है जो कि image को capture कर लेता है जो कि पहले जो film यूज होता था न ट्रेलिस्टल कामरा में यह सब नहीं हो जा होता है जो भी हम यूज करते चाहें mobile में laptop में यह सब में digital camera ही जाता है इसके पास एक photo sensor होता है जो light को क्या करता है record करता है ठीक है न और enter the light light कैसे इंटर होती है लेंस के थुरू इंटर होती है तो हम सबको पाता है यह main धियान रखना है अगर light strike करती है photo sensors पे तो sensor क्या करता है electric current return करता है और जो image को create करता है ठीक है जैसे light परती है photo sensors पे sensor पे तो सारा sensor sensor photo sensor क्या करता है electric current के form में return करता है जो कि image को create करता है अगला क्या है paddle paddle क्या होता है यह भी input device है यह game में यूज़ता है मतलब इसको joystick का alternative माना जासता है ठीक है इसको हाथ से यूज़ता है volume को increase decrease करने के लिए इससे और कोई भी object जो एक पहले motion में है पहले से दूसरे स्थान पर आता है back and forth motion वाला जो होता है नो वह इसी के दौरा किया जाता है paddle के दौरा किया जाता है अगला है steering wheel यह भी gaming अगर में यूज किया जाता है video game में यूज किया जाता है mainly car racing गेम में यूज किया जाता है virtual simulator की तरह यार रखना है कि palm अपना palm हाथ हेली दिखा हो तो इसको selfie ले लेता है इसी को बोलते है जेस्चर जेस्चर recognition device एक इसमें से example है kinet kinet यूज होता है जो video game में यूज होता है player के movement पे player अगर ऐसे मारा है ठीक है तो उसके हिसारे पे काम करता है ठीक है अगला है light gun यह ज़्यादा ध्यान नहीं देंके जोड़ता है यह एक video game में friendly यूज होता है और और भी यूज करते है यह पहली बार यूज करते हैं इसके थ्रूप उसका touchpad तो screen में जो mouse के पास touchpad होता है या जो screen touch होता है उसकी बात करते हैं यह वाला जैसे laptop का यह वाला part होता है उसको touchpad बोलते हैं यह mouse का क्या है substitute है यह point आप से पूछा सकता है रिमोट भी एक प्रकार के input device है यह hardware device है जो design किया जाता है किसी और को चलाने के लिए तीवी हो गारा को चलाने के लिए देखो यह first cordless tv remote कभ इंवेड किया गया डॉक्टर रोवर्ट एडलर ऑफ जेनित के दोरा in 1956 यह कौन सा यूज किया था इंफारेड और रेडियो वेव यूज करता है और 1970 में CERN जो इंजीनियर्स फ्रांक पर्ट बेक और वेंट स्टम इन दोनों ने बनाया था मिजॉरिटी इलेक्ट्रोनिक डिवाइस में आप टाच स्क्री मिलते हैं अज थार्ड वर्चुल रियालिटी यह आर्टिफीसियल और वर्चुल इन्वारेमेंट है इसको कंप्यूटर में जेनरेट किया गया है वर्चुल अब्जेक्ट दिखाता है कि यह जादा नहीं ज सब अना सबक्सक्राइब करता है तो यह बहुत कुछ देखता है कि मिजर्मेंट देखता है जैसे डिस्टेंस कितना है दोनों आखों के बीच नाक और आँके बीच मुह के बीच और इसी से इंटिफाई करता है ठीक है और इवेन यह इतना समाट होता है कि मिलेब सेम साइज का पिक्चर है पर सन्का और रियल बर सनन उन दोण में हदिफ्रेंशीप करता है हैंड़ स्कारि रूज discussing कर जाता है थिए पामिज एवेद उनिक uh UP है है इसके लाबे एक रेटीना स्कैनर होता रीटीना और आईरिस स्कैनर बहुत सारे जिससे इसमें यूज हो जाता है अधार करड में इस से परसें अडेंटीटी पता चलती है और वो आइस स्कैनर ये भी एक इन्पूट डिवाइस देखिए बहुत सारे इन्पूट डिवाइस इसमें कुछ तो काफी जादे इंपॉर्टन है को सन पूछने के वाले नेक्स वीडियो में आउटपूट डिवाइस देखेंगे ठीक है और अगर कोई भी अगर आपको डाउट होता है तो आप कॉमेंट कर सकते हो ठीक है न उसके अलाबे यह आप बताएए अब फॉन्ट ही ठीक है फॉन्ट में लंबा करके बेजता हूं फॉन्ट ही या और फॉन्ट जादा करें यह भी बता दिएगा उसके अलाबे जो हिस्ट्री वाला जो मैंने pdf है ना वो part 1 और part 2 दोनों डाल दिया है दोनों आप देख सकते हो और उसके बाद mcq भी हम डाल ले हैं ठीक है चलिए इसके लाबे आपको कोई भी doubt हो तो आप telegram पे message कर सकते हो और comment तो करना ही करना है तो चलिए मिलते हैं फिर thank you thank you so much